तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस, सबसे पहले हम लोग JD McDonagh से। तो अगर आपने आज का रॉ देखा होगा लाइव तो आपको पता होगा कि आज रॉ के अंदर एक WWE ने मैसिव टीज ड्रॉप किया कि JD McDonagh ज्वाइन कर सकते हैं जजमेंट डे को। कुछ टाइम पहले मैंने अपडेट आपको दी थी जब ये बूजर रेसलिंग ने रिपोर्ट करा था, उन्होंने कहा था कि जेडी जेडी में जा सकते हैं, यानी कि JD McDonagh जेडी यानी कि जजमेंट डे में जा सकते हैं। अब वो एज ए लीडर तो नहीं जाएंगे क्योंकि अभी देख के लगता नहीं है कि जजमेंट डे का कोई लीडर है। हाँ, फिन बैलर की फैन फॉलोइंग थोड़ी ज़्यादा है तो लोगों को लगता होगा कि वो लीडर है, लेकिन WWE ऐसा दिखाती नहीं है कि जजमेंट डे के अंदर कोई लीडर है। लेकिन इसके बावजूद गाइस मैं आपको बता दूं कि जजमेंट डे के अंदर एक और एडिशन हो सकता है एंड ये भी लीडर के तौर पर ही होंगे। कहने का मतलब है कि ये अंडररेटेड नहीं होंगे कोई। ये है JD McDonagh. आज बैटल रॉयल में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। बैटल रॉयल में एलिमिनेट होने के बाद जिगलर की बैंड बजा दी। उसके बाद कैथी केली से बैक स्टेज बात कर रहे थे, वहाँ पे जब WWE ने कैमरा एंगल चेंज किया तो वहाँ पे फिन बैलर इनके ऊपर स्टॉक करते हुए दिखाई दिए। फिन बैलर इनको तार रहे थे। अब ऐसे में गाइस फिन बैलर एक ही रीजन से इनको निहार रहे हैं एंड वो रीजन ये है कि वो रिक्रूट करेंगे इनको जजमेंट डे के अंदर, क्योंकि ये रिपोर्ट पहले ही आ चुकी थी। तो अगर ये रिपोर्ट नहीं आती तो हम लोग ऐसा भी कह सकते थे कि हो सकता है कि फिन बैलर इनसे फ्यूड करेंगे या फिर कुछ ऐसा, लेकिन क्योंकि ये भी हील है, जजमेंट डे भी हील है एंड पहले रिपोर्ट भी आ चुकी है, तो सारी चीज़ें बिल्कुल पॉइंट बाय पॉइंट सही सही कनेक्ट हो रही है। तो ऐसे में हम लोग कह सकते हैं कि हाँ, जे JD McDonagh जो है वो बिल्कुल कंफर्म्ड है ज्वाइन करने के लिए जजमेंट डे को। यानी कि करेंटली जजमेंट डे के अंदर Finn Balor, Rhea Ripley, Damian Priest and Dominik Mysterio हैं। इसमें एडिशन होके JD McDonagh भी आ जाएंगे। Now let's see WWE इनको कैसे बुक करती है। लेकिन हाँ, जजमेंट डे के अंदर आने का मतलब है कि मैसिव पुश, क्योंकि WWE इस फैक्शन को बहुत आगे लेके जाने वाली है। आगे बढ़ते हैं, Cody Rhodes की बात करते हैं। Cody Rhodes के फैंस के लिए बैड न्यूज़ है। यूजुअली देखो जो बेबी फेसेस होते हैं उनके फैंस के लिए बैड न्यूज़ ही आते रहती है, क्योंकि बेबी फेस को सफ़र करना ही पड़ता है। अभी Cody Rhodes को इस साल पूरा सफ़र करना पड़ेगा। जी हाँ, वो भी बिना टाइटल के। अगर Cody Rhodes को अपॉर्चुनिटी मिलेगी भी तो वो टाइटल नहीं जीत पाएंगे, ऐसा बताया जा रहा है। ये रिपोर्ट किसकी तरफ से निकल के सामने आ रही है? रिपोर्ट है रेसलिंग ब्लॉग की। रिपोर्ट का कहना है, I received information that this year we might not see Cody Rhodes winning a title. यानी कि इनके रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इस साल Cody Rhodes कोई भी टाइटल शायद नहीं जीतेंगे। अब कोई भी टाइटल से मतलब है ना ही वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप, ना ही यूनिवर्सल एंड WWE title तो होने से रही भाई, और भी कोई भी टाइटल नहीं। ये कुछ कहना है रेसलिंग ब्लॉग की इस रिपोर्ट का। तो Cody Rhodes के फैंस में भी आपको वेट करना पड़ेगा, मे बी अगले साल Cody Rhodes कोई टाइटल जीते, हो सकता है यूनिवर्सल टाइटल या फिर WWE टाइटल। लेकिन अगर वो रोमन को अगले साल फेस करें रेसलमेनिया में तो वो भी मुश्किल अभी भी लग रहा है। देखते हैं क्या होता है, वो तो वक्त बताएगा। फिलहाल के हिसाब से Cody Rhodes इस साल टाइटल नहीं जीतेंगे, इस रिपोर्ट का कहना है। आगे बढ़ते हैं गाइस, Mustafa Ali की बात करते हैं। तो Mustafa Ali के लिए आज काफ़ी अच्छी न्यूज़ हमें देखने को मिली। WWE उनको काफ़ी अच्छे तरीके से बुक किया एंड अब वो night of champion Saudi Arabia के अंदर फेस करने वाले हैं गंथर को उनके इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए। अब ये तो चलो इनके पुश की बात हो गई, लेकिन Mustafa Ali ने इंडियन फैंस से कुछ प्रॉमिस भी करा है आप लोगों से। क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। पहले तो Mustafa Ali कहते हैं, यार लोग मुझे पाकिस्तानी समझते हैं, मैं हो सकता हूँ पाकिस्तानी हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं इंडिया से भी नहीं हूँ, मेरी माँ जो है वो इंडिया की ही है। ऐसा कुछ कहना था Mustafa Ali का। वो कह रहे थे कि दिल्ली से मेरा काफ़ी लेना देना है, मैं दिल्ली वगैरह आते जाते रहता था पहले, अब तो नहीं आता, लेकिन पहले बचपन में आता रहता था। उसके बाद ये कहते हैं कि मैं प्रॉमिस करता हूँ कि डब्ल्यू डब्ल्यू इंडिया में इवेंट लेके आएगी एंड इंडिया में कुछ ना कुछ करेंगे, मैं वहाँ पे आना ज़रूर से चाहूँगा। ये कुछ Mustafa Ali ने इंडियन फैंस से अपने प्रॉमिस करा है। तो अगर आप लोग Mustafa Ali के फ़ैन हैं या फिर नहीं भी हैं, तो अगर आप डब्ल्यू डब्ल्यू के फ़ैन हैं, अगर आप चाहते हो कि इंडिया में इवेंट हो, सो मे बी Mustafa Ali ने आपके लिए एक पॉजिटिव साइन, एक हरी झंडी दिखा दी है। तो Mustafa Ali भी यहाँ पे सेम ड्रू मैकेंटायर वाली बात कर रहे हैं कि हाँ डब्ल्यू डब्ल्यू आने वाले टाइम में इंडिया के अंदर एक शो लेके आ सकती है। आगे बढ़ते हैं, Logan Paul की बात करते हैं। सो Logan Paul को लेकर रिपोर्ट आई थी एक टाइम पे कि Logan Paul W W champion बन सकते हैं। अभी तो देखो वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप आ गई है तो पता नहीं चलता कि कौन सी रिपोर्ट किसके लिए है, क्योंकि तीन तीन मेन टाइटल्स है। तो ऐसे में गाइस सिर्फ वर्ल्ड टाइटल लेके समझेंगे हम लोग, क्योंकि वर्ल्ड टाइटल में तीनों आ जाएगी। तो एक टाइम पे रिपोर्ट थी कि Logan Paul को वर्ल्ड चैंपियन बनाया जाएगा एंड क्या ये रिपोर्ट अभी भी सेम एप्लीकेबल है, क्या अभी भी यही प्लान्स हैं? तो इसको लेकर अपडेट निकल के सामने आई है रेसलिंग ब्लॉग की तरफ से ही। इस रिपोर्ट का यही कहना है कि हाँ डब्ल्यू डब्ल्यू अभी भी सेम चीज़ डिस्कस कर रही है, सेम प्लान्स पे अभी भी डब्ल्यू डब्ल्यू स्टिक है, अभी भी माइंडसेट वही है। अब ऐसे में W W title universal title तो नहीं जीतेंगे, चांसेस होंगे तो वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप के ही होंगे। बाकी डब्ल्यू डब्ल्यू इनको चैंपियन इसलिए बनाना चाहती है क्योंकि ये देखना चाहते हैं कि सोशल मीडिया मेगास्टार कितना हील अपने आप को परफेक्टली दिखा सकते हैं रिंग के अंदर एंड कितना हील कैरेक्टर में हेट ला सकते हैं अपने लिए एंड कितना हील कैरेक्टर में ऑडियंस खींच सकते हैं। तो डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ पे इनके हीलिश अंदाज को यूज़ करेगी अपने प्रॉफिट में, इनको वर्ल्ड चैंपियन बना के। आगे बढ़ते हैं गाइस, फाइनल अपडेट कवर करते हैं Roman Reigns and Solo Sikoa versus Usos. ये वाला मैच आपको समर स्लैम में देखने को मिलेगा। ये मैंने ऐसे अंदाजे में बोल दिया था कि भाई ऐसा हो सकता है, किसी ने कमेंट भी किया था एंड सही में ऐसा हो सकता है। अब ऐसे में रिपोर्ट निकल के सामने आ रही है कि ऊसोज में भी रोमन को एंड solo sikoa को कॉस्ट कर सकते हैं टाइटल, या फिर अगर वो कॉस्ट ना भी करे नाइट ऑफ चैंपियंस के अंदर तो हो सकता है कि गलती से उनसे कॉस्ट हो जाए एंड उसके बाद फ्यूड बिल्ड होगी एंड समर स्लैम के अंदर Roman Reigns and Solo Sikoa versus Usos ये वाला मैच आपको देखने को मिलेगा। ये कुछ लेटेस्ट रिपोर्ट का कहना है, ये बहुत मैसिव मैच होगा अगर होता है तो। एंड अब बिल्कुल एंड पे दिख रही है ब्लड लाइन, ये रोमन सोलो अलग रास्ते जाएंगे, ऊसोज अलग रास्ते जाएंगे। किसी ने कमेंट करके कहा भी था कि अब टाइम आ चुका है ऊसोज को हील सॉरी फेस करने का, तो मे बी वो चीज़ हो भी सकती है। बाकी ऊसोज फेस करेंगे समर स्लैम में Roman Reigns and Solo Sikoa को, अभी की रिपोर्ट का यही कुछ कहना है। इस वीडियो के लिए गाइस यही न्यूज़ है। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। आने वाले टाइम में ऐसी W W news rumour update पाने के लिए फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलता है नेक्स्ट ऑफर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।